हाई दोस्तो तो आज हम जा रहे हैं पिंचर क्रीक हमने दो दिन का वेकेशन बनाया है तो आज हम निकल रहे हैं अभी अभी हम निकले हैं घर से पिंचर क्रीक के लिए और हमें लगेगा लगवाग दो धाय गिंटे लगेंगे वहां पहुचने में हम पहुचेंगे अपना लेगेश रखेंगे उसके बाद हम वहां पर आसपास भूनने जाएंगे और कल हम जा रह रहे हैं Waterton Lake बहुत ही beautiful lake है हम भी first time जा रहे हैं first experience होगा तो दिखते हैं कैसे experience होगा चलो मैं आपको दिखाती हूं अपनी जड़नी तो पस अभी अभी हमने घर से शुरुआत की है यह हमारी लग्की जी ड्राइब कर रहे हैं और यह हमारे दोनों बच्चे सो गए यहने तो काड़ी में रखने नीद आजाती है मां बड़े पूरुवी अरफ कि पुट अ झाल झाल कर दो कि हमने बीच में गाड़ी रोगी है और हमारे बीच है कितना अच्छा व्यू है मुझे यहां बहुत मज़ा रहा है मैं थोड़े दर यहां रोगी है यहां अपनी चाय जोए करें है झाल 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 हम पहुंच गए है हमारे मोटल और यह देखो हेलो दोस्तों आज हमारा है डे टू और आज हमें जाना था वाटर टर्न लेकिन यहां पे बहुत ज्यादा बारिश हो रही है और पूरे दिन बारिश दिखा रहा है वैदर में तो हमें अपना वाटर टर्न का जो ट्रिप है वो कैंसल करना पड़ेगा तो हमने सोचा है कि हम इस ताउन में आसपस ही एक्स्प्रोर करेंगे आज पूरे दिन क्योंकि आज हमारे पास पूरा दिन है लेकिन हम वाटर टर्न नहीं जा सकते तो चलो यहीं एक्स्प्रोर कर लेते हैं और यहां ड्राइब करने हो बहुत मज़ा रहे हैं तो दोस्तों देखो यहां पर कितना प्यारवी और हर जगे ग्रीनरी है दोस्तों हमने सोचा था कि हम वापस जाएंगे क्योंकि रेंग बहुत ज्यादा हैवी है और हमारे साथ दो चोटे-चोटे बच्चे हैं अब थोड़ी बारिश कम हो गई है देखे आपने शीशी में देख सकते हैं बारिश की बूदे तो अभी थोड़ी कम है बारिश और हम सोच रहे हैं जब यहां तक आई गए हैं तो चलो देख लिया जाए अब मैं वहाँ जाओंगी वहाँ पूरा तो हम नहीं घूम पाएंगे बड़ जितना भी मैं वीडियो बना सकती हैं हम घूम सकते हैं देखते हैं क्या होता है रेड रॉक तो हम पहुँच गए हैं वाटर टर्ण नैशनल पार्क हमने आते हैं यहां पर गाड़ी पार्किंग पर लगा दी है और यहां पर हम रुके हैं थोड़ा वैदर इंजॉई करने के लिए यह जगे इतनी खास है क्योंकि यहां की हवाई बहुत ही खूबसूरत है आज का मौसम इतना प्यारा है कि मैं बताई नहीं सकती बट आप इस वीडियो के तुरू यहां का वैदर इंजॉई कर सकते हैं और यह है वाटर टर्न होटेल और हम जाने वाले हैं इसके अंदर तो चलो इसके अंदर जाके इसके अंदर का व्यू दिखाते हूं मैं आपको यहां के जो धॉप है वो पूरे गैठ है और आप क्यूंकि बहुत ज़्यादा बारिश आरही है इसलिए जो नदी का पानी है वो बहुत ज़्यादा ओवर्फलो हो गया है अगर आप बारिश महीं आती तो यह जो पानी है यह कम होता हो और हम नीचे जा पाते है तो बैड यह हम नीचे नहीं जा पाइ जा बारिश बारिश का पानी है